दोस्तों नमस्कार, आप सभी का स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल में। आज हम बात करेंगे polity के बारे में, राज्य व्यवस्था के बारे में। इसके क्वेश्चन आपके कहाँ से पूछे जाते हैं, कौन-कौन से इसके लिए CHAPTER इंपॉर्टेंट है और आपको इसके लिए कौन सी बुक पढ़नी है, NCERT कौन सी पढ़नी है। इसके लिए मैंने पहले एक वीडियो बनाया था जिसमें मैंने आपको BOOKS और NCERT वैसे बता रखी थी, लेकिन मैं दोबारा से इसमें क्लियर कर दूंगा। CHAPTER मैंने आपको नहीं बताए थे, जहाँ से आपके 90% क्वेश्चन पूछे जाते हैं, चाहे आप किसी भी स्टेट पीसीएस की तैयारी कर रहे हो, HCS हो, ras हो, uppcs हो या यूपीएससी हो या अदर कोई एग्जाम हो, ठीक है। तो पहले हम बात करेंगे इसमें polity में, पहले CHAPTER की बात कर लेते हैं। CHAPTER में सबसे पहले आपको बेसिक इसका पता होना चाहिए, ठीक है। बेसिक में आपके आ जाएंगे जैसे कि लोकतंत्र हो गया, स्वतंत्रता हो गई, समानता हो गई, ये थोड़ी सी चीज़ें बेसिक पता होनी चाहिए। उसके लिए मैं NCERT भी आपको आगे बता दूंगा, थोड़ा सा बेसिक आपको पता होना चाहिए। उसके बाद है आपका संविधान का निर्माण। हमारे संविधान का निर्माण क्या हुआ, जिसमें संवैधानिक विकास आ जाएगा, जो 1773 से हमारा शुरू होता है, ठीक है। हालांकि वो हिस्ट्री के पार्ट में भी आ जाता है, लेकिन इसमें कॉन्स्टिट्यूशन से जो जुड़ी हुई चीज़ें हैं वो थोड़ी सी पढ़नी है। 1935 वाला है, ठीक है। और इसका विकास डेवलपमेंट कैसे हुआ हमारे संविधान का, संविधान के कॉन्स्टिट्यूशन असेंबली, ठीक है, संविधान सभा बनी थी जिसमें मेंबर कितने थे, वो सारी चीज़ें। उसके बाद अगला CHAPTER है आपका राज्यों का निर्माण, एस्टेब्लिशमेंट और क्रिएशन ऑफ स्टेट, ठीक है। राज्यों का निर्माण कैसे हुआ, भाषा के आधार पर बढ़ने वाला पहला राज्य कौन सा है, ठीक है। और जैसे हमारा हरियाणा बना है 1 नवंबर 1966 को, ये सारे राज्य कब कब बने हैं। उसके बाद है आपका fundamental right, fundamental right, fundamental duties, DPSP, directive principle of state policy. इसमें सिटीजनशिप मैंने नहीं लिखा, सिटीजनशिप पढ़ना तो आपको सारे CHAPTER इंपॉर्टेंट यही है आपकी। सिटीजनशिप से ज़्यादातर क्वेश्चन नहीं पूछे जाते, मेंस वगैरह में कुछ करंट से जोड़ के पूछ लिया जाता है, पीटी में तो नहीं पूछा जाएगा। फंडामेंटल राइट बहुत डीप में पढ़ने पड़ते हैं, उसके लिए मैंने वीडियो भी शुरू कर दी, बहुत ज़्यादा डीप में उसके क्वेश्चन पूछा जाता है, चाहे पीटी हो चाहे मेंस हो, ठीक है। फिर ड्यूटी और ड्यूटी तो एक ही उसका CHAPTER है, डीपीएसपी है, ठीक है। गांधीवादी कौन से है, समाजवादी कौन से हैं, उदारवादी कौन से हैं। अगला CHAPTER है प्रेसिडेंट, प्रेसिडेंट के सारे के सारे आर्टिकल, ठीक है, प्रेसिडेंट की पावर, ठीक है, वीटो पावर, सारी चीज़ें, और गवर्नर जो अपॉइंट करते हैं। ऐसे ही पार्लियामेंट सिस्टम है, उसके बाद पार्लियामेंट से पूरा का पूरा संसद, स्टेट लेजिस्लेचर और यूटी से जुड़े हुए आर्टिकल हैं जो। क्लियर हो गया। पार्लियामेंट सिस्टम तो बहुत डीप में पढ़ना पड़ेगा। फिर स्टेट का स्टेट जिसमें विधान परिषद का और एक दो विधानसभा कैसे बनती है, बाकी के आर्टिकल ज़्यादा नहीं करने आगे के, यूटी से जुड़े हुए आर्टिकल जो। एक्ट और बिल वाला जो मामला है ये सेंटर के मामले में याद रहना चाहिए। स्टेट के मामले में सिर्फ वही है जिसमें राष्ट्रपति की परमिशन लेनी पड़ती है, वो चीज़। बाकी ये सारे के सारे जो इससे जुड़े हुए जो आर्टिकल हैं वो सेंटर के याद रहने चाहिए, स्टेट का इसमें कोई मतलब नहीं है। उसके बाद है कैग, कंट्रोलर ऑडिटर जनरल वाले आर्टिकल और अटॉर्नी जनरल, ये दोनों। फिर है पंचायत, पंचायत और नगर पालिका, इसके अमेंडमेंट भी और इसके आर्टिकल भी, ये पीटी और मेंस दोनों में बहुत ज़्यादा पूछा जाता है, पीटी और मेंस दोनों में पूछा जाता है डीप में, खासकर पंचायत वाला जो मामला है।
पंचायत वाला जो मामला है बहुत डीप में पूछा जाता है। फिर उसके बाद है आपके आपातकालीन उपबंध, इमरजेंसी प्रोविज़न, इनसे जुड़े हुए जो आर्टिकल है और जो प्रावधान तीन सौ बावन, तीन सौ छप्पन और तीन सौ साठ। क्लियर हो गया। उसके बाद है इंपॉर्टेंट आर्टिकल, जो इंपॉर्टेंट आर्टिकल पे अगर आपको एक वीडियो चाहिए तो मैं वीडियो बना दूंगा, ठीक है। ये बात के जो आर्टिकल मैंने बता रखे हैं, और जो अगर पूरे डिटेल में टोटल आर्टिकल आपको चाहिए इस पर वीडियो चाहिए तो बता देना। फिर है अमेंडमेंट, संविधान संशोधन, वो भी इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट है, सारे संविधान संशोधन नहीं करना, इस पर भी बता देना। और शेड्यूल तो सारी करनी पड़ेंगी, बारह के बारह शेड्यूल, जितनी बारह अनुसूची है हमारी, ठीक है जी। फिर है इंपॉर्टेंट कमीशन, इंपॉर्टेंट कमीशन जैसे कि संवैधानिक आयोग कौन सा है, असंवैधानिक आयोग कौन सा है, ठीक है जी। वित्त आयोग, फाइनेंस कमीशन, यूपीएससी, संघ लोक सेवा आयोग, निर्वाचन आयोग, भाषा से आयोग, उनसे जुड़े हुए आर्टिकल, एससी, एसटी और ओबीसी वाले जो आयोग हैं ये बहुत इंपॉर्टेंट है। और इनसे जुड़े हुए जो आर्टिकल जिसमें आपकी जातियाँ दे रखी हैं, SC schedule tribe, schedule caste और OBC other backward class. Clear होगा। इसके आप स्क्रीनशॉट लेना चाहते तो पूरे का पूरे का स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं, उसके हिसाब से आप अपनी तैयारी शुरू कर लेना। ये पूरे का पूरे चैप्टर मैंने आपको इंपॉर्टेंट बता दिए सारे के सारे, ठीक है। ये पूरे का पूरे स्क्रीनशॉट ले लो एक बार, ताकि आपको भविष्य में बार बार ये चीज़ ना देखनी पड़े। अब बात कर लेते हैं इसके लिए पढ़ना क्या है। देखिए सबसे इंपॉर्टेंट मैं पहले भी बता चुका हूँ आपको, हिंदी इंग्लिश दोनों ही मिल जाएगी आपको। ग्यारहवीं क्लास की NCERT है, भारत का संविधान सिद्धांत और व्यवहार, इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन एट वर्क, ठीक है, इलेवन क्लास की NCERT है। इसी से आपका काम चल जाता है अगर आप किसी स्टेट पीसीएस की तैयारी कर रहे हो तो, ठीक है। अगर आप किसी स्टेट पीसीएस की तैयारी कर रहे हो किसी और एग्जाम की, लेकिन अगर आप यूपीएससी की तैयारी कर रहे हो, अगर आप यूपीएससी की तैयारी कर रहे हो तो वो छठी से लेकर जो बारहवीं तक की NCERT है, ठीक है। यूपीएससी के लिए मतलब सिर्फ यूपीएससी के लिए, जिसमें और चीज़ें, वैसे इससे भी काम चल जाता है और कोई ज़्यादा जरूरत नहीं है पढ़ने की, लेकिन सिर्फ अगर यूपीएससी के लिए कर रहे हो तो छठी से बारहवीं तक की आप पढ़ सकते हो उनको, लेकिन ये इंपॉर्टेंट है पढ़नी, ताकि आपकी बेसिक चीज़ें आपकी क्लियर हो जाएंगी, ठीक है। स्टेट पीसीएस की तैयारी कर रहे हो, आरएस की, HCS की, ठीक है, यूपी पीसीएस की, उत्तराखंड किसी भी। उसके बाद जो बाइबल बुक है इंडियन polity के, लक्ष्मीकांत आपको पता ही है, सारी चीज़ें रेफरेंस बुक से इससे क्लियर हो जाएंगी, कुछ नहीं बचेगा आपका, सारी की सारी चीज़ें इससे क्लियर हो जाएंगी लक्ष्मीकांत से, ठीक है। हालांकि इसमें सारे चैप्टर इंपॉर्टेंट नहीं है, कुछ चैप्टर मैंने आप ऊपर मैंने आपको बताई दी, फिर भी अगर आपको बुक का कोई रिव्यू चाहिए तो कमेंट बॉक्स में जरूर लिखना। सेकंड ये चीज़ होगी, और थर्ड आ गया आपका बेर एक्ट, जो आपको डिग्लॉट में मिल जाते हैं। ये सेंट्रल ऑफ पब्लिकेशन का मैंने लगा रखा है, सेंट्रल एजेंसी का भी आता है, ये आपको डिग्लॉट में ही लेना चाहिए क्योंकि बेर एक्ट की भाषा दो क्लिष्ट है, हिंदी इंग्लिश दोनों में देखना चाहिए आपको ये चीज़ें, ठीक है। ये आर्टिकल के लिए है आपके।
ये जितने भी आपके आर्टिकल हैं कॉन्स्टिट्यूशन के, ये बेसिक है उसका, ठीक है, जो आपके अनुच्छेद हैं, ये आपको साथ में रखना ही पड़ेगा। तो ये तीनों बुक होगी आपके पास होनी चाहिए। ये हो गया भारत का संविधान के आर्टिकल बेरेक्ट हो गया एक, दूसरा लक्ष्मीकांत होगी, हिंदी इंग्लिश में दोनों मिल जाएगी, ये डिग्लॉट में हिंदी इंग्लिश में, और तीसरी होगी एक NCERT. सिर्फ तीन से आपका काम चल जाएगा polity में। और ऊपर मैंने आपको CHAPTER बता दिए। और कोई क्वेश्चन उससे जुड़ा हुआ तो कमेंट बॉक्स में जरूर लिखना, ठीक है, मैं आपको उसका रिप्लाई करूंगा। देखने और सुनने के लिए धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।